Hello guys, welcome back to Profit Diaries by Huraira Malik. This is our 14th lecture of medical billing. आज हमारा दूसरा practice session है। लास्ट जो सेशन था उसमें हमने देखा था कि हम एलिजिबिलिटी वेरीफाई कैसे करेंगे कॉल के थ्रू, और हमने एक लाइव कॉल भी की थी और मैंने आपको क्लियरली बताया था कि आपके जो लेक्चर्स थे वो एंड हो चुके हैं। अब हम जितने भी सेशंस करेंगे वो सारे practice session होंगे। हम छोटी से छोटी चीज़ की भी प्रैक्टिस करेंगे और उसको डिटेल में जाके देखेंगे कि किस तरह हम कर सकते हैं। आज हमने क्या करना है, आज हमने data entry करनी है। चार्ज एंट्री से पहले जो स्टेप हमारे पास आता है वो data entry का होता है। पेशेंट की data entry हमने करनी होती है। अब ये क्या है, कैसे है, उस चीज़ में मैं पढ़ ही नहीं रहा क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी लेक्चर्स में सारा कुछ बता चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा आप जाके सुन लो, अगर आपने ऑलरेडी सुना होगा इसको एक बार दोबारा जाके सुन लो। इससे क्या होगा कि आपको आइडिया हो जाएगा सारी टर्म्स का, सारे प्रोसेस का, सारे स्टेप्स का। ठीक है, तो आज हम डायरेक्ट उस सारी चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे और data entry करेंगे। जब हम practice session की बात करते हैं तो यहाँ पे एक इशू आता है। इशू ये आता है कि हिपा रूल हमें कहता है कि आप किसी भी मेडिकल सॉफ्टवेयर की स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। जब भी हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो हमारा आईपी एड्रेस ब्लॉक हो जाता है और हमारी सब्सक्रिप्शन भी वेस्ट हो जाती है। उसके अलावा हमारा जो सारा डाटा उस पर पड़ा होता है वो भी सारा ट्रैश में चला जाता है। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम क्या करेंगे, हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे, ना ही मैं आपको किसी भी सॉफ्टवेयर का टूर करा सकता हूँ। अब होगा क्या कि मैं वहाँ से एक विंडो लूँगा और उस विंडो पे आपको समझाऊंगा। फॉर एग्जांपल आज हम जैसे data entry कर रहे हैं, नेक्स्ट सेशन में हम चार्ज एंट्री करेंगे, फिर पेमेंट पोस्टिंग करेंगे, तो इनकी जो भी रिलेटेड हमारे पास विंडोज़ होती हैं। फॉर एग्जांपल मैं जो आपको सॉफ्टवेयर पढ़ाऊँगा, सिखाऊंगा, सेशन करवाऊंगा, वो करवाऊंगा कैरियो का। अब कैरियो में क्या होता है, चार्ज एंट्री का डिफरेंट पोर्टल होता है, एक डिफरेंट विंडो होती है। अच्छा, data entry की डिफरेंट विंडो होती है। उसके अलावा हमारे पास जो पेमेंट पोस्टिंग है उसकी डिफरेंट, इस तरह जितने भी सेशंस हैं ना उनमें डिफरेंट विंडोज़ होगी। मैं वही विंडो उठाऊंगा वहाँ से, ठीक है, और मैं उस पर आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। मैं आपको डायरेक्ट उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं करवा सकता और साथ में ना ही मैं पेशेंट की डिटेल्स यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें कॉन्फिडेंशियल हो जाती हैं। तो हम कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स आपके साथ शेयर नहीं कर सकते, इस वजह से पेशेंट डिटेल्स भी डमी यूज़ करेंगे। मतलब आपको समझाना है, आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करना है, आपके साथ आप पेशेंट की डिटेल शेयर नहीं करनी, ठीक है। हम आपको समझाने लगे हैं, तो इसमें क्या होगा, सारी डिटेल्स डमी होगी, लेकिन जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं वो कर रहे हैं कैरियो, क्योंकि कैरियो की जो रिजेम्बलेंस है वो सारे सॉफ्टवेयर के साथ है। इनका जो टेम्पलेट है ऑलमोस्ट सेम होता है, इनके पोर्टल का टेम्पलेट हो गया, दूसरे जितने भी हैं उनका भी ऑलमोस्ट सेम है। तो पहले हम सबसे पहले कैरियो पे देखते हैं। इसके अलावा एक दो और सॉफ्टवेयर का मैं थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे दूंगा, थोड़ा बहुत उसका समझा दूंगा ताकि आपको आइडिया हो कि सब टेम्पलेट सेम यूज़ करते हैं। तो आज सिर्फ हम कैरियो की बात करेंगे, तो उस पर हम देखते हैं कि हम data entry कैसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक विंडो ले रखी है, उस विंडो पे हम डमी डिटेल्स अपलोड करेंगे पेशेंट की और देखेंगे कि data entry कैसे होती है। तो आ जाए मेरे साथ स्क्रीन पे।
तो गाइस हम आ चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो हमारे पास यहाँ पे एक पेशेंट की डमी डिटेल्स हैं, जिसे हम डेमोग्राफी ऑफ पेशेंट भी कहते हैं। तो ये हमारे पास केयर फर्स्ट मेडिकल फैसिलिटी की है। तो ये सारी जो डिटेल्स हैं ये डमी है। तो हम हिपर रूल को फॉलो कर रहे हैं जिसके मुताबिक हम कुछ भी आपके साथ शेयर नहीं कर सकते, अदरवाइज़ हमारी जो आईपी एड्रेस है वो बैन हो जाएगा और हमें जो सारी हमारा डाटा है वो भी चला जाएगा। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे कैरियो की ना एक विंडो निकाली है। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, अपना जो data entry है वो करती हैं, यानी कि जिसे हम डेमोग्राफी ऑफ पेशेंट भी कहते हैं वो पुट करती हैं। तो टोटल हमारे पास दो विंडोज़ होती हैं या दो पेजेस होते हैं जिनके अंदर हम डिटेल्स पुट करते हैं। तो फर्स्ट जो हमारे पास पेज है वो कुछ इस तरह का होता है। अब ये मैं आपको बता रहा हूँ कैरियो का, ठीक है। जो बाकी सॉफ्टवेयर्स हैं वो भी ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा बहुत टेम्पलेट का फ़र्क हो सकता है। अदरवाइज़ ये जो डिटेल्स हैं ना ये सारी आपके हर जो आपका मेडिकल सॉफ्टवेयर है उनके अंदर सेम होता है। थोड़ा बहुत उनका डिज़ाइनिंग के अंदर फ़र्क आ जाता है, बॉक्स ऊपर नीचे हो सकते हैं या अरेंजमेंट थोड़ी चेंज हो सकती है, अदरवाइज़ बाकी सारी चीज़ें सेम है। तो इस पर प्रैक्टिस करने के बाद आप बहुत कुछ सीख जाएंगे, आप कोई भी सॉफ्टवेयर हो उसको आप यूज़ ईजीली कर लेंगे। तो हम इन डमी डिटेल्स को यूज़ करके अपना जो है ना data entry का जो स्टेप है, data entry का जो प्रोसीजर है वो हम करते हैं, जिसे हम डेमोग्राफी ऑफ पेशेंट भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास डमी डेमो ऑफ पेशेंट है, तो इसको हम पुट करते हैं। तो हमारा जो पेशेंट है उसका नाम है जॉन केन विलियमसन। हम अब पाकिस्तान के अंदर कुछ और सीन होता है, जबकि आप अमेरिका की बात करें तो पहले जो उसका है ये लास्ट नेम होता है, या इसे आप सर नेम भी कह सकते हैं, उसके बाद उसका फर्स्ट नेम आता है। तो केन विलियमसन इसका फर्स्ट नेम है और जो जॉन है उसका सर नेम है। अब आप इसको इस तरह भी लिख सकते हो या फिर पाकिस्तान में जैसे हम लिखते हैं या फिर इंडिया में लिखते हैं उस तरह भी लिख सकते हैं। तो सिंपली हम आ जाते हैं यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स के अंदर, यहाँ पे हमें लिखना है फुल नेम। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे केन विलियमसन, ठीक है, और उसके बाद उसका हम लास्ट नेम लिखेंगे जॉन, ठीक हो गया। ये कुछ इस तरह से हमारे पास फुल नेम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है सोशल सिक्योरिटी नंबर, जिसे हम एसएसएन भी कहते हैं। तो एसएसएन आपके पास यहाँ पे दिया गया है nine two three one double two one five six. तो हम इसको भी यहाँ पे सेम एज टाइप कर लेते हैं nine two three dash one double two dash one five six. तो हमारे पास ये डाटा पुट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आता है डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डी ओ बी दी गई है, वो है zero six twelve nineteen ninety. तो हम सेम एज इसको पुट कर देंगे यहाँ पे zero six twelve nineteen ninety. तो हमने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी पुट कर दी। उसके बाद हमारे पास जो बॉक्स है वो है जेंडर का। तो जेंडर के अंदर आपको यहाँ पे शो हो रहा है मेल, तो सेम हम यहाँ पे भी मेल टाइप कर देंगे।
ठीक है। तो इस तरह हमने ये सारी डाटा को पुट करना है। अब ये हमें जो केयर फर्स्ट मेडिकल फैसिलिटी है, ये हमारा प्रोवाइडर है और ये सारी डिटेल हमें प्रोवाइडर ने दी है, तो हम उसको यहाँ पे सॉफ्टवेयर के अंदर पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद हमारे पास आता है मेडिकल रिकॉर्ड नंबर, जिसे हम एम आर एन भी कहते हैं, तो इसको भी हम यहाँ पे पुट कर देंगे। एम आर एन आपको यहाँ पे दिया गया है four zero eight two nine zero seven, तो हम इसको सेम एज पुट कर लेंगे four zero eight two nine zero seven, ठीक है। एम आर एन हमारे पास हो गया। उसके बाद एड्रेस हमारे पास आ जाता है, तो एड्रेस हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे। तो एड्रेस हमारे पास दिया गया है post office box one fifty suite thirty San Antonio T X seven eight zero five six. तो हम सेम इसको पुट कर देते हैं, तो ये हमारे पास हो गया उसका एड्रेस। अच्छा, उसके बाद है सेंड ईमेल नोटिफिकेशंस। अगर आपको ईमेल नोटिफिकेशन रिसीव करने हैं तो आप यहाँ पे ईमेल भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास वैसे कोई ईमेल मौजूद नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक ईमेल डाल देता हूँ ऐसे ही random, A B C at the rate Gmail dot com. तो आप यहाँ पे ईमेल डाल सकते हैं अगर आप उनकी तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन रिसीव करना चाहते हैं तो। तो उसके बाद यहाँ पे आपका जो पेशेंट था उसकी डिटेल होगी कंप्लीट। उसके बाद यहाँ पे प्रोवाइडर की डिटेल पे शुरू हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे है प्राइमरी केयर फिजिशियन, तो यहाँ पे है प्राइमरी केयर फिजिशियन जिसे आप पी सी पी भी कहते हैं। तो पी सी पी हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है जूली स्टुअर्ट, तो जूली स्टुअर्ट हम यहाँ पे टाइप कर देंगे जो कि हमारे पास आ, हमारा प्राइमरी केयर फिजिशियन है। तो जूली स्टुअर्ट ये हमारे पास हमारा आ, जो क्या है प्राइमरी केयर फिजिशियन है। तो उसके बाद यहाँ पे आ रहा है रेफरिंग फिजिशियन। रेफरिंग फिजिशियन ये आपके पास लिखा हुआ है एना मार्टिन्स, तो एना मार्टिन्स भी आप सेम यहाँ पे ऐसे लिख देंगे। एक चीज़ आपने यहाँ पे बड़े गौर से देखनी है कि स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे दिया गया सेम वैसे लिखना है, अपनी तरफ से कुछ भी ऊपर नीचे आपने नहीं करना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक बॉक्स दिया गया है, इसको चेक करना है या नहीं करना हम देखते हैं। तो person financially responsible is a different than patient. अगर आपका पेशेंट बिलो एटीन है, यानी कि वो अपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अपनी जो पेमेंट है वो खुद पे नहीं कर रहा, कोई और उसकी पेमेंट जो है ना पे कर रहा है क्योंकि वो बिलो एटीन है, तो आप इस बॉक्स को चेक करेंगे, अदरवाइज़ इसको चेक नहीं करना, इसको ऐसे छोड़ दें। उसके बाद यहाँ पे इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस की यानी कि डिफ़ॉल्ट पे सिनेरियो, तो इसको आपने फ़िलहाल छोड़ देना है इस सिनेरियो को। तो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट जो पेज है उसकी तरफ। तो हमारे पास नेक्स्ट विंडो ओपन हो चुकी है जिसमें हमने कुछ और डिटेल्स पुट करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो बॉक्स हो रहा है वो आ रहा है मैरिटल स्टेटस। तो आपने यहाँ पे मैरिटल स्टेटस इसका लिखना है। तो यहाँ पे मैरिटल स्टेटस है इसका मैरिड, तो हम टाइप कर देंगे मैरिड, क्योंकि ये बंदा मैरिड है तो हमने लिख दिया। अच्छा, उसके बाद है एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है कि अगर ये बंदा किसी कंपनी के अंडर एम्प्लॉय है और काम कर रहा है तो हम इसको लिख देंगे, अदरवाइज़ नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको कोई भी इस तरह का इन्फो शो नहीं हो रही तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नन कर देंगे फ़िलहाल के लिए, ठीक है। अगर आपको इन्फो यहाँ पे कोई दी गई होती तो आप इसको फिल करते, अदरवाइज़ ठीक है, क्योंकि ये एम्प्लॉय के हमारे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है तो एम्प्लॉयर वाला भी ऑप्शन हम यहाँ पे बॉक्स ऐसे ही छोड़ देंगे। तो रेफरल रिसोर्सेज ये नॉट स्पेसिफाइड हम लिखते हैं, बाद में समझाता हूँ ये हमने क्यों किया, ठीक है। उसके बाद इस ऑप्शन पे आते हैं कि होम फ़ोन, तो यहाँ पे उसका फ़ोन नंबर लिखना है। फ़ोन नंबर आपके पास है two eight six five nine six double five double two, ठीक है। तो हम यहाँ पे पुट कर देते हैं two eight six five nine six five double two double five double two, तो ये उसका फ़ोन नंबर हो गया। अगर इसके साथ कोई एक्सटेंशन है तो आप यहाँ पे एक्सटेंशन भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे कोई एक्सटेंशन नहीं प्रोवाइडेड तो हम इसको फ़िलहाल रहने देते हैं। तो यहाँ पे वर्क फ़ोन भी आप डाल सकते हैं, मोबाइल फ़ोन भी डाल सकते हैं, लेकिन आपने अगर एक फ़ोन नंबर लिख दिया है तो इनफ है, इसके अलावा आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इनेबल ऑटो फ़ोन कॉल, अगर आप ऑटो फ़ोन कॉल चाहते हैं कि किसी भी टाइम वो आपको कॉल कर सकें तो आप इस बॉक्स को भी चेक कर लें, अदरवाइज़ इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो एमरजेंसी नेम, अच्छा एमरजेंसी नेम के अंदर क्या होता है, यहाँ पे आपने उसका गार्डियन का नेम लिखना होता है, जो भी उसका गार्डियन होता है, कि अगर एमरजेंसी है तो वो आपकी गार्डियन से कंटेक्ट कर सकें। इन केस अगर आपसे कंटेक्ट नहीं हो रहा तो फिर वो एमरजेंसी जो कंटेक्ट होगा उससे वो कंटेक्ट करेंगे, या आपका गार्डियन भी हो सकता है। तो यहाँ पे वैसे कोई आपको गार्डियन या फिर एमरजेंसी यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया, फिर भी हम यहाँ पे एक कोई भी रैंडम सा नाम डाल देते हैं, ठीक है। ए बी सी आपका क्या है, एमरजेंसी नेम है आपके पेशेंट का। उसके बाद जो एमरजेंसी फ़ोन है तो वो भी हम यहाँ पे ऐसे ही डमी डाल देंगे कुछ भी। तो ये बेसिकली क्या है, ये आपके गार्डियन का हो गया, आपके पेशेंट का जो गार्डियन होगा वो डिटेल्स यहाँ पे देनी होती है, उसकी अगर एक्सटेंशन है तो वो भी दे देंगे। यहाँ पे कोई प्रोवाइडर नहीं है, हम इनको खाली भी छोड़ सकते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे वैसे ही डमी डिटेल्स पुट कर दी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रेंटिंग प्रोवाइडर है, ठीक है। उसके बाद डिफ़ॉल्ट सर्विस लोकेशन है, तो इन चीज़ों को फ़िलहाल हम रहने देते हैं। वहाँ पे मैंने आपको कहा कि रेफरल रिसोर्सेज भी फ़िलहाल छोड़ दें, तो रेफरल सोर्सेज भी हमने नहीं लिखे और ये चीज़ें भी नहीं लिखी, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हम पेशेंट डाटा डाल रहे हैं, हम प्रोवाइडर का डाटा नहीं डाल रहे हैं। हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, डाटा एंट्री ऑफ पेशेंट कर रहे हैं, यानी कि डेमोग्राफी ऑफ पेशेंट कर रहे हैं। तो इस वजह से ये चीज़ें हमने छोड़ दी, तो इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैसे, क्योंकि फ़िलहाल डाटा एंट्री चल रही है। जब हम चार्ज एंट्री करने लगेंगे ना तो इन चीज़ों को हम फिर देखेंगे। तो ये थी आज की हमारी डाटा एंट्री।
तो गाइज आपने देखा कि हम कैरियो पे कैसे डाटा एंट्री कर सकते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि हम चार्ज एंट्री कैसे कर सकते हैं। डाटा एंट्री डिफरेंट चीज़ है, चार्ज एंट्री डिफरेंट चीज़ है। तो नेक्स्ट जो हमारा practice session होगा उसमें हम करेंगे चार्ज एंट्री। तो उम्मीद है कि आज आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर आपको कहीं पे भी मसला हो रहा है तो जाए पहले तो डाटा एंट्री का जो लेक्चर था वो रिवाइज कर लें, ठीक है, कि उसमें क्या चीज़ें हैं। अगर फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा तो आप कमेंट्स में पूछो, ठीक है, मेरे डीएम में आओ, सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी, हर आपकी क्वेश्चन का आंसर किया जाएगा अगर आपका क्वेश्चन वैलिड है तो।
तो मैं यही कहता हूँ कि यार आप पेड कोर्सेज से बेटर है कि यहाँ से सीखो। पेड कोर्सेज में आपको तीन चार घंटे का एक कोर्स प्रोवाइड किया जाता है, वहाँ पे आपको कोई क्वेश्चन आंसर सेशन का नामो निशान नहीं होता, आप कुछ उनसे पूछ भी नहीं सकते, आपको एक कोर्स प्रोवाइड कर दिया जाता है, आप फिर वही करते रहते हो। तो यहाँ पे मैं बैठा हूँ भाई आपके क्वेश्चन का आंसर करने के लिए, और ये practice session बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। जब आप किसी कंपनी में काम करने लगोगे या आप फिर सोलो जाने लगोगे रिमोट वर्क की तरफ, तो आपको यही practice sessions काम आएंगे। मैं आपको गारंटी से कहता हूँ ऐसा practice session आपको पूरे यूट्यूब के आप पूरे पेड कोर्सेज में भी नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने आपको जुगाड़ लगा के वहाँ से विंडो निकाली है। और कोई भी ये बंदा रिस्क नहीं लेता कि आपको मेडिकल सॉफ्टवेयर का टूर कराए और उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपके साथ शेयर करे, जैसे कि मैंने किया है। तो नेक्स्ट सेशन में हम करेंगे चार्ज एंट्री। तब तक अपना ख्याल रखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ये जो वैल्यूएबल कंटेंट है आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।